एक और बड़ी खबर बीजेपी ने ता दिलीब गोश्ट की मुश्किले बढ़ सकती हैं बता दे आपको दिलीब गोश्ट के खिलाफ F.I.R. दर्ज कराई जा चुकी है दिलीब गोश्ट पर T.M.C. ने F.I.R. दर्ज कराई है ममता बनर्जी के खिलाफ आपती जनक टिपडी का मामला है बीजेपी ने नोटिस जारी करके स्पस्टी करन मांगा था लेकिन आप दिलीब गोश्ट के मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है बता दे आपको दिलीब गोश्ट पर T.M.C. की ओर से F.I.R. दर्ज कराई जा चुकी है बड़ी कबर इसकी बता दे आपको ममता बनर्जी के खिलाफ आपती जनक टिपडी का पूरा मामला है जिसको लेकर दिलीब गोश्ट की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है गटबंधन के सभी नेता रैली में शामिल लोंगे इसकी बड़ी कबर बता दे आपको सामने आ रही है जहां पर B.J.P. नेता दिलीब गोश्ट की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है टीमसी की ओर से दिलीब गोश्ट पर F.I.R. दर्ज कराई जा चुकी है बड़ी कबर सामने आ रही है बंगाल से जहां पर दिलीब गोश्ट पर T.M.C. ने F.I.R. दर्ज करा दी है बता दे आपको पूरा मामला है ममता बनर जी के खिलाफ आपती जनक टिपड़ी करने का और अब इस पूरे मामले में दिलीब गोश्ट की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है पार्टी की ओर से भी दिलीब गोश्ट से स्पष्टी करण मांगा गया था यह बड़ी कबर बता दे आपको बंगाल से सामने आ रही है जहाँ पर बीजेपी नेता दिलीब गोश्ट की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है बता दे आपको दिलीब गोश्ट के खिलाफ एफ आयार दर्च की गई है कबर पर जादा जानकारी के लिए समवाद आता ओम शील जुड़ चुके ओम शील दिलीब गोश्ट पर आप टीमसी की ओर से फायार दर्च करा दी गई है और क्या कुछ जानकारी बिलकुर इस तरीके से जो वीडियो वाई रहा था तिलिब गोश्ट का उसमें जो इसको लेकर वीडियो काफी वाईरल उआ उस वीडियो काफी वाईरल वा जिसको लेकर लेकर दीमसी के नेता बदो ब्नपि can राजमीती भी गर्म थी उसके बाद फिर पीमसी ने अभी फायार करवा दिया है इस मसले पर भाती जनता पार्टी भी तिलिप गोश्च से जवाब मांगी थी पार्टी प्रेसिडेंट जो जेपी नटा है उन्होंने भी बोला था कि आप एक बयाद जारी कीजिए नोटिस ज यह कांफी अफटी जनक बात है और इस उंट जो यह फाता नाजबी है और जिसको लेकर यह आओ प्रुत अब पार्टी पॉरम पे हम बात देखें तो बीजेपी है अब देखने माली बात यह होग्य किई आउ हम पार्टी ओर्टी फॉरम पर बीजेपी का क्या फैसला होता है क्योंकि बीजेपी ने नोटिस तो महां ही दिया है कि आप नोटिस जारी कीजिए या आप आपने किस अंदर में बात किया था वो चीज बताया आप लेकिन अभी तक दिलेगोश के तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया है अब देखने वारी बात यह होगी कि वो क्या जवाब देते हैं और इससे क्या कुछ निकलकर सामने आता है बहुत बच्छ शुक्रियों उम्शील फिलाल आगे भी बने रहेगा मैसाथ आपसे अपडेट लेते रहेंगे खबरों पर